तो दोस्तों आज हमारे 3KVA 24V segment के अंदर होने जा रहा है एक और इजाफा, क्योंकि आज हम करने वाले हैं smarten कंपनी के MPPT 3075 24V inverter की UNBOXING और जानेंगे इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको पता है इसकी लोड टेस्टिंग और इसकी INVERTERSETTING भी आपको इसी चैनल पे जल्दी ही देखने को मिल जाएगी। और आप अगर कुछ टाइम बाद देख रहे हैं तो जरूर वो अपलोड हो चुकी होगी, तो जाके उनको भी आप चेकआउट कीजिएगा इस वीडियो के बाद। तो आज हम देखेंगे इसकी UNBOXING, इसको चीर फाड़ के देखेंगे कि कैसा दिखता है, क्या क्या इसके साथ अपन को मिल जाता है और क्या क्या इसका स्पेसिफिकेशन आते हैं। तो चलिए करते हैं इसकी UNBOXING, देखते हैं इसके अंदर अपने साथ इन्वर्टर के साथ हमको क्या क्या मिल जाता है। डब्बे को अगर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पे smarten कंपनी ने बिल्कुल छोड़ दिया है कि लिखना कि कितने वीए का इन्वर्टर है। सिर्फ मॉडल नंबर आपको यहाँ पे मेंशन करके दिया हुआ है 3075। तो smarten कंपनी से मेरी दरखास्त रहेगी कि इसके अंदर आप एक वीए भी अपना मेंशन करें कितने किलो वाट का इन्वर्टर है। सिर्फ मुंह जबानी नहीं, आप इसमें अपना मेंशन कीजिए, डब्बे पे ना से चाहे आप एक स्टिकर पे अपने मेंशन जरूर कीजिए कितने वीए का इन्वर्टर है। तो चलिए दोस्तों खोल के देखते हैं इसके अंदर आपको क्या क्या मिलता है, कैसा दिखता है ये इन्वर्टर। थर्माकोल पैकेजिंग में पूरी पैक करके ये आता है। व्हाइट एंड ब्लू फिनिश के अंदर आपको पैकेजिंग मिल जाती है। यहाँ पे आपको कनेक्टिंग वायर मिल जाती है एक आपकी बैटरी के लिए, एक आपको manual DC fuse, warranty card. तो दोस्तों यहाँ पे पूरी मैनुअल पढ़ने के बावजूद भी नहीं दिखा गया कि कितना वीए का इन्वर्टर है। तो चलिए इसका खुलासा तो अपन कर लेंगे लोड टेस्टिंग वीडियो के अंदर ये कितना केवीए का इसमें इन्वर्टर लगाया गया है। कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा है, व्हाइट कलर के अंदर एंड ब्लू कलर के अंदर आपको यहाँ पे फिनिश देखने को मिल जाती है। बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो बहुत ही मजबूत, पूरा मेटल के अंदर ये आपको दिया गया है इन्वर्टर। अब फ्रंट देखें तो आपको यहाँ पे चार बटन मिल जाते हैं सेटिंग्स के अंदर और आपकी डिस्प्ले के अंदर आपकी कैलिब्रेशन करने के लिए। यहाँ पे 16 क्रॉस की एक छोटी डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, एक ऑन ऑफ स्विच मिल जाता है यूपीएस के लिए आपको। बात करें इसके बैक साइड की तो कुछ ऐसा आपको बैक साइड का देखने को मिल जाता है। यहाँ वायर की बात करें तो हैवी क्वालिटी की यहाँ वायर यूज की गई है। ये दो वायर आपको आपको बैटरी कनेक्ट करने के काम आ जाती है। 16 आपके यहाँ पे कनेक्शन हो जाएंगे, इनपुट आउटपुट कनेक्शन आप यहाँ से ले सकते हैं। एक एमसीबी यहाँ पे प्रोवाइड की गई है मेंस के लिए और यहाँ पे दो आपको 16 इंच के फैन दिए गए हैं इसकी कूलिंग के लिए। तो दोस्तों ये थी इसकी UNBOXING और देखा कि आपने कैसे किस कलर कॉम्बिनेशन और किस बिल्ड क्वालिटी के साथ यहाँ पे आ जाता है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि आप नीचे दिए गए लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि आने वाली है इसकी लोड टेस्टिंग वीडियोस और इसकी पैरामीटर सेटिंग वाली वीडियोस। तो सबसे पहले वो आपको मिले तो बेल नोटिफिकेशन आप ऑन जरूर कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबा के रखिएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं अब इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इसके पैनल सपोर्ट की। तो यहाँ पे जो आपको पैनल सपोर्ट देखने को मिल जाता है वो मिल जाता है 1800 वाट, मतलब 1800 वाट का आपको यहाँ पे पैनल सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि एक 3KVA इन्वर्टर के लिए थोड़ा सा कम है। तो smarten से गुजारिश रहेगी इसका MPPT चार्ज कंट्रोल आप थोड़ा सा बढ़ाइए इसके अंदर, तो ताकि आप इसमें कम से कम 2.5 किलो वाट तक आप इसमें पैनल सपोर्ट इसमें अरेंज करवाइए।
बात कर लेते हैं इसकी लोड कैपेसिटी की, तो इसके अंदर कोई ये मेंशन नहीं है, ना कोई इसकी डेटा शीट के अंदर आपको कोई एम्पियर यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो उसकी टेस्टिंग हम जरूर करेंगे और खुद पता लगाएंगे कितने एम्पियर तक कितने केवीए का ये इन्वर्टर आपको देखने को मिल जाता है इसके अंदर। बात करें इसके वीओसी रेंज की, तो आपको 100 वोल्ट तक की यहाँ पे वीओसी रेंज देखने को मिल जाती है, जो कि एक अच्छी रेंज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। आप इसमें बड़े पैनल भी इसमें आसानी से अटैच कर सकते हैं। आगे बात करें इसकी वारंटी की, तो आपको दो साल की यहाँ पे ऑन साइट स्मार्टन वारंटी आपको प्रोवाइड करती है। बात करें इसके और फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है डीओडी सेटिंग, जिसके अंदर कि आप डेप्थ ऑफ डिस्चार्ज बैटरी का सेट कर सकते हैं, ये बैटरी कितने परसेंट आप डिस्चार्ज चाहते हैं। दूसरी चीज़ आपको यहाँ पे मोड सेटिंग देखने को मिल जाती है कि आप इसमें कितने मोड से चला सकते हैं। इसमें दो टाइप के आपको मोड यहाँ देखने को मिल जाते हैं। पहले मोड में आपको देखने को मिल जाता है solar battery grid and second mode आपको देखने को मिल जाता है सोलर ग्रिड एंड बैटरी। दो मोड आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, सोलर सेटिंग, सोलर प्रायोरिटी जिसको अपन अपन बेसिकली बोलते हैं उनको। और आप यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है, S M F, V R L, tabular and lead acid यहाँ पे देखने को सपोर्ट मिल जाता है। लिथियम का सपोर्ट इसमें आपको नहीं मिल पाता है। तो अगर आप सोच रहे हैं smarten 3075 inverter लेने का, तो थोड़ा आप इंतजार कीजिए, क्योंकि जल्दी हमारी एक वीडियो आने वाली है इसकी लोड टेस्टिंग के ऊपर, तो उसको देखे बिना इस इन्वर्टर को परचेज मत कीजिएगा, क्योंकि उसमें हम इसका करने वाले हैं लोड टेस्ट। इसको रखेंगे अग्नि परीक्षा पे और देखेंगे कितने एम्पेयर का ये लोड आपको रन करके यहाँ पे देगा, तभी आप इसको परचेज कीजिएगा।